Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आ, मतलब हम बेसिकली ये क्वेश्चन का आंसर करेंगे जो कि सभी अक्सर पूछते हैं कि भाई अगर हम अपनी प्रोफाइल को डिप्लॉय नहीं करेंगे तो क्या होगा हमारे अकाउंट के साथ, क्या हम अपने कॉइन को यूज़ कर पाएंगे, क्या हम वन अकेडमी के लेक्चर को एक्सेस कर पाएंगे, क्या हम ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। तो उन्हीं सभी का आंसर आज हम इस वीडियो में देंगे। तो सबसे पहले आप ये स्लाइड देखिए, यहाँ पर है what will happen with my account in case I do not deploy, कि मेरे अकाउंट के साथ क्या होगा अगर मैं उसको डिप्लॉय नहीं करता हूँ तो। तो देखिए यहाँ पर सारी चीज़ें हैं डिटेल में। सबसे पहले तो ये I M A will continue having access to their accounts, तो ऐसा नहीं है कि आपका एक्सेस बंद हो जाएगा, आप अपने अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे। जो portal dot one ecosystem dot U है वहाँ पर जाकर आप अपने अकाउंट को एक्सेस करेंगे, अपने कॉइन वगैरह सब कुछ देख पाएंगे, सारा बैलेंस देखेंगे, सब कुछ कैश रिजर्व वगैरह सब कुछ देख पाएंगे। लेकिन क्या क्या रहेगा, balance of one will remain the same as will be visible. तो जैसे आपके अकाउंट में अगर अभी हंड्रेड वन है तो वो डिप्लॉयमेंट कंप्लीट होने के बाद या जब ये डेट निकल जाएगी उसके बाद भी वो हंड्रेड वन ही रहेगा। I M A will have access to the lecture from the educational module they have purchase in the past. तो पहले आपने जो वन इकोसिस्टम में वन एकेडमी के एजुकेशनल मॉड्यूल परचेज किए हैं, चाहे आपने स्टार्टर पैकेज का किया हो, चाहे फॉरेक्स का किया हो, चाहे ट्रेडर का किया हो, प्रो ट्रेडर, जो भी आपने किया है उसको आप एक्सेस कर पाएंगे। कभी भी आप अपने लेक्चर को जो है वो देख सकते हैं। तो लेक्चर का एक्सेस आपका बंद नहीं होगा। दूसरा ये कि आपके अकाउंट का एक्सेस भी बंद नहीं होगा, और तीसरा ये कि आपके वन का बैलेंस भी एज इट इज़ रहेगा। अब देखिए मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आ जाता है, no transaction will be possible. बस आप जो है यहाँ पर ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। जैसे कि अभी डील सेकर पर प्रोडक्ट बाय सेल करने के लिए वन को यूज़ कर पा रहे हैं, तो डिप्लॉय करने के बाद चूँकि सारे सिस्टम ब्लॉकचेन पॉलीगन पर ट्रांसफ़र हो जाएंगे, तो वन जो इथेरियम पर रहेंगे वो एज इट इज़ वहीं पर पड़े रहेंगे, उसको आप एक्सेस नहीं कर पाएंगे, आप ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, कॉइन को ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे, कॉइन को कहीं भी बाइंग सेलिंग के लिए यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये जो है दिक्कत होने वाली है। बाकी अकाउंट फुल्ली एक्सेस रहेगा, आप यूज़ कर पाएंगे, वीडियो देख पाएंगे, अकाउंट में बैलेंस को चेक कर पाएंगे। यानी कि एक तरीके से ऐसे समझिए कि आपके पास कॉइन तो रहेंगे लेकिन आप उनको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। जैसे कि डीमोनेटाइजेशन के बाद हुआ था कि आपके पास 2000 करेंसी का मतलब 1000 के नोट तो थे लेकिन आप उसको यूज़ नहीं कर पा रहे थे। तो ठीक वैसे ही हो जाएगा कि आपके पास कॉइन तो रहेंगे लेकिन यूज़ नहीं कर पाएंगे। जैसे कि अभी भी हो रहा है, आपके पास कॉइन तो है लेकिन आप उसको फिजिकली यूज़ नहीं कर पा रहे कहीं पर भी किसी सिस्टम पर। तो आने वाले टाइम में क्या होगा कि डील सेकर पर मान लो कॉइन जो यूज़ होंगे तो जिनके डिप्लॉय नहीं हुए हैं वो यूज़ नहीं कर पाएंगे, जिनके हैं वो डिप्लॉय होने के बाद यूज़ कर सकते हैं। तो यही था अपडेट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, फिर मिलेंगे। Keep watching Asset Guide.